राहुल के Surat पहुंचने से पहले Gujarat प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष jagdeep thakor Surat पहुंच गए हैं। कांग्रेस पर आरोप लग रहा है कि वो अपील के बहाने शक्ति प्रदर्शन कर रही है और इस सवाल का जवाब Gujarat प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष jagdish thakor ने दिया है।
एक तरह से ऐसा लग रहा है जैसे कांग्रेस का एक बड़ा शक्ति प्रदर्शन इस मौके पर आज होने जा रहा है। जगदीश भाई, ये बताइए कि इतनी बड़ी संख्या में आ, इस कानूनी कार्रवाई के दौरान इतने सारे नेता एक साथ इकट्ठे होना, क्या संदेश देना चाहती है कांग्रेस?
ये बहुत ही स्वाभाविक है कि राहुल जी ने, राहुल जी को ईडी ने बुलाया, बिना पूछताछ किए घंटों के घंटों बिठा के रखा। सोनिया जी बीमार थी, उन्होंने कहा कि मुझे अगली तारीख दी जाए, वो तारीख नहीं दी और बीमार होते हुए भी सोनिया जी को घंटों के घंटों ईडी ऑफिस में बुला के रखा। जाहिर है सिर्फ Gujarat में ये केस नहीं है, अहमदाबाद में केस है, महाराष्ट्र में केस है, बिहार में केस है और पूरी क्रोनोलॉजी भाजपा जो कर रही है उससे कांग्रेस भली भांति, अ, तैयारी करके बैठी हुई। तो स्वाभाविक है राहुल जी पे ये सभी कानूनी दाव पेच गैर बंधारणीय खड़े करके राहुल जी को हैरान परेशान भाजपा की तानाशाही सरकार करेगी। उसी वक्त कांग्रेस परिवार इकट्ठा होके राहुल जी के साथ है और राहुल जी के साथ कांग्रेस का आम वर्कर Gujarat का भी साथ है।
वहीं Gujarat Congress प्रभारी रघु शर्मा भी Surat पहुंच गए। रघु शर्मा ने कहा कि नेता और कार्यकर्ता राहुल के समर्थन में हैं, वो अगर कोर्ट के बाहर पहुंच रहे हैं तो इसमें क्या दिक्कत है।
साफ दिख रहा है कि एक बड़ा पॉलिटिकल ड्रामा अनफोल्ड होने जा रहा है आज Surat के अंदर, कि जिस प्रकार का आंदोलन चल रहा है कांग्रेस की तरफ से, ये एक नया अध्याय होगा उसके अंदर। हमारे साथ रघु शर्मा जी हैं जो प्रभारी हैं Gujarat Congress के। रघु जी, ये बताइए कि आज क्या होने जा रहा है यहाँ?
देखिए, लीगल टीम तो लीगल टीम अपना काम करेगी, राहुल जी कोर्ट में जो पेश होंगे वो अपना काम करेंगे। कांग्रेस का कार्यकर्ता, चाहे वो Gujarat का है, चाहे हमारे मुख्यमंत्री हैं, कार्य समिति के सदस्य हैं, कोई कितना बड़ा नेता है, सबसे पहले वो कांग्रेस का कार्यकर्ता है। Rahul Gandhi जी हम सबके नेता हैं और ये हमारा लोकतांत्रिक अधिकार है कि हम rahul gandhi के साथ खड़े रहें और हम खड़े रहेंगे, इसमें किसी को ऐतराज़ होना नहीं चाहिए। पिछली बार भी राहुल जी आए थे, उससे पहले भी राहुल जी आए थे, किसी ने कानून हाथ में लिया नहीं। हम कानून के दायरे में रह के और हमारी राहुल जी के साथ सॉलिडिटी करेंगे, उसमें किसी को क्या दिक्कत है।
तो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए निर्णय कपूर Surat से हमारे साथ जुड़ गए हैं। निर्णय, क्या लगता है आज कांग्रेस का एक्शन प्लान क्या होगा?
देखिए, जिस तरह के हालात बने हुए हैं, जिस तरह से पूरे शहर में ऐसे पोस्टर्स लगे हुए हैं, कांग्रेस के बड़े बड़े नेता यहाँ पहुँच रहे हैं, तमाम जो कांग्रेस शासित राज्य हैं उनके मुख्यमंत्री rahul gandhi के साथ पहुँच रहे हैं, priyanka gandhi खुद उनके साथ होंगी, आ, उससे साफ संकेत जा रहा है कि एक बड़ा पॉलिटिकल ड्रामा जो है वो अनफोल्ड होगा आज Surat में। क्योंकि देखिए, जिस प्रकार से यदि कन्विक्शन को चैलेंज करना है तो उसमें जो आरोपी है, जो कन्विक्ट है, उसके प्रेजेंट रहने की जरूरत नहीं है। हालांकि जब वो खुद प्रेजेंट हो रहे हैं तो एक यहाँ पे चर्चा है और कांग्रेस के भीतर भी ये चर्चा हमने सुनी है कि rahul gandhi हो सकता है कि जो उन्हें सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस किया हुआ था लोअर कोर्ट ने, 30 दिन की जो बेल उन्हें ग्रांट की गई थी, आज जैसे ही वो अपील फाइल करेंगे वो अपने आप फ्रक्टिफाई हो जाएगी और उसके बाद उन्हें एक नई बेल के लिए अप्लाई करना होगा। यहाँ आशंका ये जताई जा रही है कि rahul gandhi हो सकता है कि बेल के लिए अप्लाई ना करें और ये कहें कि वो जेल टर्म काटने को तैयार हैं, वो सरेंडर करना चाहते हैं, और उसके बाद फिर इन तमाम नेताओं के साथ वो हो सकता है Surat जो लाजपोर जेल है उसकी तरफ प्रयाण करें।
जी।
लेकिन ये सब तब हो पाएगा जब अदालत के अंदर क्या सीन अनफोल्ड होते हैं। लेकिन आशंका ये लगाई जा रही है, जिस प्रकार से rahul gandhi खुद यहाँ पहुंच रहे हैं, इतना बड़ा तामझाम क्रिएट किया गया है कांग्रेस की तरफ से, तमाम जो कार्यकर्ता हैं राज्य भर के उनको यहाँ बुलाया गया है, तो कहीं ना कहीं दिख रहा है कि सड़कों पे एक बड़ा ऑप्टिक जो है वो क्रिएट करने की कोशिश जरूर की जाएगी कांग्रेस के द्वारा, ताकि।
जी। बिल्कुल निर्णय, और जिस तरीके से पोस्टर्स से इस वक्त Surat पटा हुआ है, इसको देखकर नजर भी यही आ रहा है कि आज कांग्रेस शक्ति प्रदर्शन की तैयारी में भी वहां पर जुटी हुई है। अब से कुछ ही देर में rahul gandhi Surat के लिए रवाना होंगे। बहुत शुक्रिया आपका तमाम अपडेट के लिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।